दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा kalanchoe flower plant की summer care क्या होना चाहिए। आपके पास kalanchoe flower plant है तो काइंडली आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिए, अगर नहीं भी है तब भी देखिए, क्योंकि ये फ्लावर प्लांट वीडियो देखने के बाद आप जरूर लेकर आएंगे और आप जरूर आपके गार्डन में प्लेस करेंगे, लगाएंगे, क्योंकि यह kalanchoe flower plant बहुत ही खूबसूरत फ्लावर प्लांट है और नॉन स्टॉप फ्लावरिंग करने वाले हैं। ऐसे फ्लावर प्लांट है। मुझे पता है कि आप लोगों के पास, बहुत दोस्तों के पास kalanchoe flower plant चलते नहीं हैं, वो खत्म हो जाते हैं, मर जाते हैं। इसका रीजन क्या है वो भी मैं इस वीडियो में शेयर करूंगा। और इसमें जो फर्टिलाइजर है पूरे समर में आप कैसे केयर करेंगे, फर्टिलाइजर क्या देंगे, सब कुछ एक ही वीडियो में रहेगा। दोस्तों, आप लोग मेरे साथ जुड़ने के लिए मेरा फेसबुक पेज है green garden नाम से, वहां पर भी जुड़ सकते हैं। वहां पर भी मैं रील डालता हूँ, छोटे छोटे केयर के रील डालता हूँ, वो सब आप लोग देख के भी फॉलो कर सकते हो और मेरे पेज को भी लाइक करें। Green garden पेज है फेसबुक में, इंस्टाग्राम में भी आप लोग जुड़ सकते हो। इंस्टाग्राम देखिए, मेरे जो चैनल है, चैनल में इंस्टाग्राम की लिंक दिया हुआ है, वहां पर जाके भी आप लोग जुड़ सकते हैं और हमको फॉलो कर सकते हैं। जो लोग न्यू देख रहा है काइंडली आप सब्सक्राइब कर लीजिए, आप लोगों को बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियो मिल जाएंगे। गार्डनिंग से रिलेटेड सभी प्रकार के वीडियो green garden चैनल में मिलते हैं और आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट्स होगा। चलिए दोस्तों, आज देर ना करते हुए ये फ्लावर प्लांट की केयर कैसे करेंगे, कहां पर रखेंगे, सब कुछ बताते हैं। और भी मैं कुछ प्लांट आप लोगों को दिखाता हूँ। ये देखिए, kalanchoe flower plant में जो फ्लावर खिले हुए हैं, मेरे एक फ्लावर प्लांट में हजारों की संख्या में फ्लावर खिले हुए हैं। इतनी संख्या में फ्लावर पाने के लिए आप लोग काइंडली सब्सक्राइब कर लीजिए green garden यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। आप लोगों को बहुत ही अच्छे अच्छे जानकारी मिलते रहेंगे। अभी देखिए, एक तो मेरे पास छोटे है, रेड कलर का है, और ये जो कलर है व्हाइट कलर है, ये मेरा पुराना प्लांट है, मीन्स एक साल पुराना प्लांट है मेरे पास, और एक साल में ही इतने ज्यादा फ्लावर खिले हैं हजारों की संख्या में। आप लोग अगर प्रोपागेशन करना चाहते हो kalanchoe flower plant को, नया नया प्लांट बनाना चाहते हैं तो आप कैसे तैयार कर सकते हैं। देखिए, ये फ्लावर प्लांट को मैंने कटिंग से तैयार किया था। ये जो फ्लावर प्लांट है इसका ही कटिंग से तैयार किया था। ये मेरा मदर प्लांट है और भी मैंने कटिंग से तैयार किया। ये देखिए, कटिंग्स हमने लगा दिए थे और लग चुके हैं। बहुत सारे कटिंग्स तो हमने गिफ्ट में भी दे दिए हैं। और यहाँ पर देखिए one two three four five six seven eight nine ten, almost ten eleven या ट्वेल्व प्लांट इसमें अभी भी है।
ये देखिए, और सभी प्लांट बुशी होते जा रहे हैं, सभी का मैं रिपोर्टिंग कर दूंगा। आठ से दस प्लांट तो जरूर होंगे इसमें, सभी का मैं रिपोर्टिंग कर दूंगा। आप लोग अगर प्रोपगेशन करेंगे तो प्रोपगेशन कैसे करेंगे, देखिए इसमें तो फ्लावर खिले हैं, ये फ्लावर स्टिक हम यहाँ से कट कर देंगे। यहाँ से कट करने के बाद हम यहाँ से काटेंगे, देखिए यहाँ से काटेंगे नहीं तो यहाँ से काटेंगे। ये जो नोट्स देख रहा है यहीं से रूट्स निकल के आते हैं, तो हम यहाँ से काट देंगे और इतनी हम सॉइल के नीचे डाल के लगा देंगे एक छोटे से पॉट में। जैसे कि ये देखिए ढाई इंच की पॉट, ये ढाई नहीं तीन इंच की पॉट है, तीन इंच की पॉट में लगाइए। मीडिया क्या रखेंगे आप, मीडिया में लीजिए 50% सैंड, 25% कंपोस्ट, 25% सॉइल। ऐसे एक मीडिया तैयार करें ताकि हम जैसे ही पानी डालेंगे और तुरंत नीचे से पानी पासेस हो जाए, ऐसा एक मीडिया होगा। और आप कटिंग्स लगा दीजिए, हंड्रेड परसेंट लगेगा और साल भर में कभी भी आप इसके कटिंग्स लगा सकते हो, अभी भी आप कटिंग्स लगा सकते हैं। सेकंड, अभी इतने सारे फ्लावर खिले हैं और फ्लावर मुरझाते जा रहा है, तो हम क्या करेंगे, धीरे धीरे करके ऐसे करके कट कर देंगे। यहाँ से पूरे फ्लावर स्टिक को हम कट कर देंगे। जैसे ही कट कर देंगे और ये फ्लावर प्लांट धीरे धीरे करके फिर से और भी बूशी बनेगा, मल्टीपल ब्रांचेस फिर से धीरे धीरे करके आएंगे। आप अगर चाहते हो आपकी फ्लावर प्लांट को और छोटे करेंगे तो और भी छोटे भी कर सकते हैं, लेकिन आप ही नहीं करेंगे छोटे। किस टाइम करेंगे, जिस टाइम बारिश चालू होगा उस टाइम आप अगर यहां से काट कर देंगे तो ये देखिए जितने पत्ते थे, जितने भी पत्ते थे सभी जगह से एक एक दो दो करके ब्रांचेस फिर से आएगा। और जैसे ही दो दो ब्रांचेस आएंगे और आपकी फ्लावर प्लांट फिर से बुशी बन जाएगा और आपको बहुत ज्यादा फ्लावर मिलेंगे। ऐसे करके आप प्रोपगेशन कर सकते हो, इसका प्रूनिंग कर सकते हो। और रिपोर्टिंग के लिए भी मैंने मीडिया बता दिया आप लोगों को, 50% सैंड, 25% कंपोस्ट, 25% सॉइल ऐड करें अच्छा से, उसमें कुछ भी मिलाने की जरूरत नहीं है और आप सीधा लगाइए आपकी फ्लावर प्लांट। एक वीडियो में आप लोगों को बहुत जल्द देने वाला हूं कि इसकी जो बेस्ट सॉइल मीडिया क्या होगा। समर सीजन में आप लोग kalanchoe flower plant को कहां पर रखेंगे, देखिए समर सीजन में आपको kalanchoe flower plant को एक ऐसी जगह पर रखना है जहां पर छन कर धूप आता हो। इट मीन्स ग्रीन नेट के नीचे रख सकते हैं या सेमी शेड में भी रख सकते हो, नो प्रॉब्लम, बहुत ही अच्छा रहेगा। और आपकी फ्लावर प्लांट में ऐसे फ्लावर खिलते ही रहेंगे। एक बार फ्लावर खिलने के बाद लंबे समय तक चलते हैं और फ्लावर खिलते ही रहते हैं।
पानी कैसे देंगे? पानी जिस दिन भी देंगे बहुत अच्छा से पानी देंगे ताकि इसकी ड्रेनेज होल से पानी पासेस हो जाए, इतना पानी देंगे। इसके बाद कब देंगे पानी? पानी इसके बाद देंगे जिस दिन देखेंगे आपकी सॉइल ड्राई हो चुके हैं। देखिए मेरा सॉइल देखिए बिल्कुल ड्राई हो चुके हैं। आज मैं पानी डाल दूंगा, लेकिन फर्टिलाइजर भी देंगे। और फर्टिलाइजर क्या देंगे, कैसे देंगे, सब कुछ मैं आप लोगों को शेयर करूंगा। ये फ्लावर प्लांट में बहुत ज्यादा बीमारी नहीं लगते। पानी ज्यादा देने से क्या होता है, ओवर वाटरिंग करेंगे तो इसके पत्ते झड़ जाते हैं। और ये जो पत्ते हैं, मैं एक तोड़ लेता हूं पत्ते, मैं आप लोगों को दिखाता हूं। ये जो पत्ते हैं, ये पत्ते के ऊपर के हिस्सा टिप्स जल जाते हैं, ये आधा हिस्सा जल जाते हैं। ये देखिए, ये जो आधा हिस्सा है, ये आधा हिस्सा जल जाते हैं, यहां से जल जाते हैं। आप अगर ये जल जाएगा, पानी ज्यादा देंगे तो, पानी आप अगर कम देंगे तो नहीं जलेगा, थोड़ा सा मुरझा जाएगा, पानी फिर से दे देंगे, आपकी फ्लावर प्लांट सही हो जाएगा। लेकिन ओवर वाटरिंग नहीं करेंगे। इसलिए आपके पास मीडिया बहुत ही शानदार मीडिया होना चाहिए, बहुत अच्छा मीडिया होना चाहिए। आप अगर सिंडर में ग्रो करना चाहेंगे तो सिंडर के साथ 20% कंपोस्ट मिला के 80% सिंडर के साथ आप लगा सकते हो, तब भी आपको 100% अच्छा रिजल्ट मिलेगा। मेरे ये फ्लावर प्लांट सिंडर मीडिया में लगा हुआ है, ये देखिए ये सिंडर है और ये देखिए ये सॉइल है, ये भी देखिए सॉइल है, ये सब सॉइल में है, नो प्रॉब्लम। चलिए अब मैं फर्टिलाइजर बता देता हूँ इसमें क्या देना है। kalanchoe flower plant एक ऐसे फ्लावर प्लांट है, इसको सेम रेशियो की NPK बहुत ज्यादा पसंद है। सेम रेशियो इट मीन्स 19 19 19, 20 20 20, 18 18 18, 15 15 15, जो भी सेम रेशियो वाले NPK है वो NPK हम देंगे। चलिए अब कैसे देना है देख लेते हैं। दोस्तों हम फर्टिलाइजर कैसे देते हैं देखिए। फर्टिलाइजर देने के लिए हम लेंगे NPK 19 19 19 और मैग्नीशियम सल्फेट। ये मेरे पास 19 19 19 है, मैग्नीशियम सल्फेट है और हमने लिए है 1 लीटर पानी। और ये जो स्पून है 1 ग्राम की स्पून है, इसमें से हम मैग्नीशियम सल्फेट 2 ग्राम ले लेंगे। देखिए 2 स्पून, 1 और 1, 1, 2 हो गया। ठीक सेम क्वांटिटी में हमको लेना है NPK 19 19 19। ये देखिए 1 ग्राम, ये 1 ग्राम, 2 ग्राम। इसके बाद हम बहुत ही अच्छा से मिक्स कर लेंगे, बहुत अच्छा से हमको मिक्स कर लेना है।
ये देखिए, ये फर्टिलाइजर डिजल्व हो चुके हैं। अब ये जो फर्टिलाइजर है, जो छोटे छोटे पॉट है, इसमें 200-250 एम एल करके देना है। ये देखिए, ये प्लांट को हम दे देंगे 200 एम एल। ये देखिए, हमने 200 एम एल दिए, बाकी बचा लिए हैं। और इससे भी जो छोटे प्लांट है इसमें हम दे देंगे थोड़ी सी 50 या 100 एम एल। ये देखिए, और पॉट की ड्रेनेज होल से देखिए पासेस हो चुके हैं। बहुत ही अच्छा से देखिए, इसकी जिसको मैंने पहले दिए है उसकी पॉट की ड्रेनेज होल से पासेस हो चुके हैं। छोटे जो पॉट है इसका भी ड्रेनेज होल से पासेस होना स्टार्ट हो चुके हैं। ऐसे करके हम फर्टिलाइजर देंगे। और इससे जो बड़े प्लांट है, ये देखिए, ये इससे बड़े प्लांट है, तो इसमें हम डाल देंगे। ये देखिए, मैंने तीन सौ एम एल लिए हैं, लेकिन इसको हम आधा लीटर देंगे कम से कम। दो सौ एम एल हमने और लिए हैं और आधा लीटर हमने दे दिए हैं। It means at a time एक ग्राम NPK 19 19 19 और एक ग्राम मैग्नीशियम सल्फेट। और देखिए पॉट के ड्रेनेज होल से देखिए पानी पासेस होना स्टार्ट हो चुके हैं। और जो सिंडर मीडिया में है, जितनी भी फर्टिलाइजर बचा है पूरे फर्टिलाइजर हम सिंडर मीडिया की पॉट में हम डाल देंगे, ऊपर से डाल देंगे। ये देखिए, ये हमने फर्टिलाइजर डाल दिए हैं। ऐसे ही करके आपको फर्टिलाइजर देना है। सिंडर मीडिया में लगा होंगे आपके पास kalanchoe flower plant, तो इसको आप फर्टिलाइजर एक दिन अंतर से दीजिएगा। अगर सॉइल मीडिया में लगा है तो आप सात दिन अंतर से देंगे, चलेगा, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा। ऐसे ही करके आप लोग आपके kalanchoe flower plant की समर सीजन में केयर करें, आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेंगे। बहुत जल्द आप लोगों को मैं शेयर करूंगा कि इसका रिपोर्टिंग कैसे करेंगे। मुझे बड़े फ्लावर प्लांट का भी रिपोर्टिंग करना है, छोटे-छोटे फ्लावर प्लांट की भी रिपोर्टिंग करना है। मैं एक वीडियो बना के आप लोगों को शेयर कर दूंगा। उम्मीद करूंगा आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें। Thanks for watching.